नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के न्यू प्लेट मिल में पाँच मिलियन टन उत्पादन के उपलक्ष्य में स्मारक का उद्घाटन। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र में लिफ्ट संचालन और बचाव प्रशिक्षण आयोजित। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं गुरु रामहरि दास। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के न्यू प्लेट मिल में 3 अगस्त 2022 को यूनिट से 5 मिलियन टन प्लेट उत्पादन के उपलक्ष्य में एक भव्य समारोह का आयोजन किया गया। इस उपलब्धि के चिन्ह स्वरूप RSP के निर्देशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने न्यू प्लेट मिल के सामने स्थापित किए गए 5 मिलियन टन के स्मारक पंचकोण का उद्घाटन किया। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पी के साहू, कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री एस त्रिपाठी, मुख्य महाप्रबंधक वित्त वन लेखा श्री ए के बेहुरिया, विभाग के कई मुख्य महाप्रबंधक गण एवं अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित थे। सभा को संबोधित करते हुए श्री भौमिक ने इस कीर्तिमान को हासिल करने के लिए कर्मी समूह को बधाई दी और कहा कि ये न्यू प्लेट मिल के कर्मी समूह और संबंधित विभागों की कड़ी मेहनत और स्मार्ट वर्किंग का परिणाम था कि यूनिट ने इस मील के पत्थर को पार कर लिया है। आइए सफलता के नए शिखर पर चढ़ने की अपनी गति को बनाए रखें। उन्होंने आगे कहा, मुझे विश्वास है कि ये समर्पण और प्रतिबद्धता RSP और SAIL के लिए और गौरव लाएगी। इस उपलब्धि की सराहना करते हुए सभी कार्यपालक निदेशकों ने न्यू प्लेट मिल कर्मी समूह को हार्दिक बधाई दी। मुख्य महाप्रबंधक new plate mill Shri Pinaki Chaudhary ने इस उपलब्धि के बारे में बताया और स्मारक को सफलतापूर्वक डिजाइन, निर्माण और स्थापित करने के लिए संबंधित एजेंसियों को धन्यवाद दिया। विशेषतः स्मारक को डिजाइन विभाग द्वारा डिजाइन किया गया है। फैब्रिकेशन, मशीनिंग और स्थापना स्थानीय रूप से उपलब्ध संसाधनों से स्ट्रक्चरल एंड फैब्रिकेशन शॉप्स और सिविल इंजीनियरिंग सर्विसेज कर्मी समूह द्वारा किया गया था। पंचकोण के आकार का स्मारक विभाग के चरणबद्ध उत्कृष्ट उत्पादन और कर्मचारियों के निरंतर प्रयासों का प्रतीक है। अग्निशमन सेवा प्रशिक्षण केंद्र में 22 और 23 जुलाई को लिफ्ट एलिवेटर संचालन और बचाव पर अग्निशामकों के लिए विशेष पुनश्चर्या प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में पूरे संयंत्र में कुल 16 अग्निशामकों ने भाग लिया। पाठ्यक्रम के दौरान लिफ्ट के प्रकार, लिफ्टों के विभिन्न घटकों, इन लिफ्ट सुरक्षा सुविधाएं एवं उनके कार्य, लिफ्ट संचालन के संबंध में उनके कार्यों पर सैद्धांतिक जानकारी दी गई। ब्लास्ट फर्नेस चार लिफ्ट में आयोजित hands on training Messrs Aarohi elevator private limited के साइट प्रभारी श्री एस बनर्जी द्वारा की गई।
इसमें प्रतिभागियों को बिजली गुल होने और अन्य तकनीकी खराबी की स्थिति में लिफ्ट में फंसे लोगों को बचाने के तरीके दिखाए गए। प्रशिक्षण संयुक्त रूप से महाप्रबंधक अग्निशमन सेवाएं श्री जे बी पटनायक और महाप्रबंधक क्रेन अनुरक्षण श्री पी के बेहरा के मार्गदर्शन एवं पर्यवेक्षण में अग्निशमन सेवा विभाग और क्रेन अनुरक्षण विभाग द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र उड़ीसा कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं प्रसिद्ध गायक गुरु रामहरि दास। 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरपन को उड़ीसा के बालेश्वर के भगराई में जन्मे श्री रामहरि दास उड़ीसी संगीत उत्कल संगीत महाविद्यालय विभाग के प्रमुख के रूप में कार्य किया। उन्हें उड़ीसी संगीत के एक प्रमुख गायक और संगीतकार के रूप में स्वीकार किया जाता है। उन्होंने उड़ीसी नृत्य और नृत्य नाटकों के लिए बड़ी संख्या में गीतों की रचना के लिए भी प्रशंसा प्राप्त की है। गुरु रामहरि दास ने सेमिनारों और सम्मेलनों में उड़ीसी नृत्य संगीत पर शोध लेख प्रस्तुत किए और उड़ीसी संगीत पर कई किताबें लिखी हैं। इनमें अलंकार रत्नावली, संगीत संज्ञा, उड़ीसी संगीत परंपरा और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड उड़ीसा द्वारा प्रकाशित कला शिक्षा शामिल है। श्री दास उड़ीसा संगीत नाटक अकादमी, उत्कल संस्कृति विश्वविद्यालय सहित उड़ीसा में सांस्कृतिक संस्थानों के साथ विभिन्न पदों पर जुड़े रहे। श्री रामहरि दास को उड़ीसी नृत्य संगीत में उनके योगदान के लिए 2008 में केंद्र संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला। अब एक घोषणा। सुरक्षा प्रबंधन पहल परियोजना निश्चय के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के कर्मचारियों के मध्य एक सुरक्षा परिपक्वता सर्वेक्षण आयोजित किया जा रहा है। सभी कर्मचारियों से अनुरोध किया जाता है कि सर्वेक्षण में निष्पक्ष रूप से भाग लें और ईमानदारी से राय देने की कृपा करें ताकि सुरक्षित और दुरुस्त कार्यस्थल बनाने के लिए एक रोड मैप तैयार करने में मदद मिले। आइए हम अपने इस्पात संयंत्र को सुरक्षा सहित हर पहलू में देश का सर्वश्रेष्ठ इस्पात संयंत्र बनाने के लिए हाथ बटाएं। हिंदी समाचार कक्ष आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।